नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। UPSSSC mukhya sevika bharti को लेकर के बात करेंगे। आपकी ऑफिशियल आंसर की आ जानी चाहिए थी, लेकिन अभी तक नहीं आ सकी है। कल के दिन संडे था और आज भी आप सभी जानते हैं कि आज भी आंसर की नहीं आने वाली है। कल वर्किंग डे से हम लोग वेट करेंगे और कल हम ही कल ही आपको बता पाएंगे कि कब तक आपकी ऑफिशियल आंसर की आ सकती है। हो सकता है कल आ जाए, लेकिन कल आप हमें ग्यारह बारह बजे के आसपास तक का समय दे देंगे तो आप सभी को जो कुछ भी जानकारी मिलेगी बता दी जाएगी ऑफिशियल आंसर की को लेकर के। यहाँ पर देखिए, अनुमानित कट ऑफ को लेकर के थोड़ा सा बात करेंगे। इसके पहले हमने आपको जो भी एक्सपेक्टेड कट ऑफ बताई है वो अनुमान से था। एक बार जब रिजल्ट पे या O M R scanning complete हो जाती है, जब रिजल्ट पे काम होना स्टार्ट होता है डीबी के लिए, उसमें नॉर्मलाइजेशन भी होना है, आप सभी जानते हैं। कुछ लोग आपको आप लोगों को बता रहे होंगे कि नॉर्मलाइजेशन नहीं होगा, तो नॉर्मलाइजेशन शत प्रतिशत होने वाला है। पेट का एग्जाम एक दिन में हो चाहे दो दिन में हो, दो शिफ्ट में होता। अगर एक शिफ्ट से ज़्यादा शिफ्ट में भी एग्जाम हुआ, एक दिन का छोड़िए आप, अगर एक दिन में ही केवल दो शिफ्ट में एग्जाम हो जाए तो भी नॉर्मलाइजेशन करना ही होता है। वीडियो री एग्जाम हुआ था, आपका एग्जाम हो गया या फिर कोई भी भर्ती हो तो नॉर्मलाइजेशन होना ही होना है। और ये बिल्कुल शुरुआती स्टेज में हो जाता है डीबी से पहले पहले। उसके बाद फिर फाइनल मेरिट लिस्ट में जो अभ्यर्थी डीबी करा चुके होते हैं उन्हीं की लिस्ट बनती है। दोबारा से वहाँ पर कोई रिजल्ट या कोई नॉर्मलाइजेशन नहीं होता है। अब देखिए, जो भी हमने आपको एक्सपेक्टेड कट ऑफ बताई हुई थी 55 के आसपास, ये आफ्टर नॉर्मलाइजेशन का है। इसमें जो शिफ्ट थोड़ा सा आसान होगा कुछ नंबर आपके कम हो सकते हैं, जो शिफ्ट कठिन होगा कुछ नंबर उनके आपके बढ़ेंगे। तो इसी हिसाब से हमने इसमें प्लस माइनस आपको दोनों ही मान करके चलने के लिए कहा था कि आप दो तीन नंबर प्लस माइनस दोनों ही मान करके आप चलिएगा। अब इसमें देखिए, कुछ लोग डीमोटिवेट करने का काम करेंगे अभी से। आखिर अगर हम अनुमान से बता रहे हैं तो किसी को नहीं पता है, अगर अभी किसी के पास कोई भी जानकारी नहीं हो सकती है, क्योंकि एक बार ओ एम आर की स्कैनिंग स्टार्ट होती है। इवन आप समझ लीजिए कि ऑफिशियल आंसर की भी अभी तक नहीं आई है। फिर इस तरह से दावा किसी को नहीं करना चाहिए कि नहीं इतनी कट ऑफ नहीं जाएगी या फिर कट ऑफ ज़्यादा जाएगी। भले ही कैंडिडेट्स ज़्यादा हो, लेकिन आप पेपर का लेवल देखिए। सबसे पहली चीज़ पेपर का लेवल देखिए। टॉपर सौ दो सौ हो सकते हैं, तीन सौ हो सकते हैं, छब्बीस सौ तिरानवे सीटें कम नहीं होती हैं आज की डेट में। आप देखेंगे, अभी आप देखेंगे पीसीएस के मेंस का एग्जाम हुआ है 254 सीट के लिए, उसमें भी एक सौ बाईस तेईस कुछ सीटें हैं केवल जो सिंपल ग्रेजुएशन या जनरल ग्रेजुएशन ग्रेजुएशन वालों के लिए। तो वहाँ पे कंपटीशन वो समझ में आता है, लेकिन आपके यहाँ छब्बीस सौ तिरानवे सीटें कम नहीं होती हैं। अब लेखपाल वाले में आप देखेंगे दो लाख से ज़्यादा लोगों ने एग्जाम दिया है और आपके यहाँ thirty four thousand nine hundred ninety five, मतलब पैंतीस हज़ार मान लीजिए, पाँच कम उसमें, तो इतने ही लोगों ने मात्र एग्जाम दिया है। तो कट ऑफ बहुत हाई रही नहीं रहने वाली है। लेकिन अभी आपको यहाँ पर जो भी कट ऑफ बताने का प्रयास कर रहे हैं वो एक्सपेक्टेड है। अभी तक हम सर्वे भी नहीं करा सके हैं, ऑफिशियल आंसर की का वेट कर रहे थे कि एक बार ऑफिशियल आंसर की आ जाए फिर तुरंत सर्वे करा लेंगे। उसके बाद आपको जो भी कट ऑफ बताएंगे आप लगभग उसी के आसपास मान करके चल सकते हैं। एक दो नंबर प्लस माइनस हो सकता है। और एक बार जब रिजल्ट पे काम स्टार्ट हो जाएगा तो उस समय आपको लगभग कट ऑफ बता दिया जाएगा कि हाँ लगभग कितनी कट ऑफ जा सकती है।
बाकी देखिए एग्जैक्टली कोई नहीं बता सकता है, अगर किसी के पास बिल्कुल एग्जैक्टली जानकारी भी हो तो भी देखिए ये सब चीज़ें कहीं ना कहीं आयोग की अपनी गोपनीयता होती है, लेकिन एक एक्सपेक्टेड चीज़ें पता चल जाती हैं आप सभी को। तो ये होता है कि हाँ लगभग हम सेफ हैं कि नहीं है। और आप सभी जानते हैं कि अभी आगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में डीवी को लेकर के आपके डॉक्यूमेंट्स के कई सारे आपके मैसेज पड़े हुए हैं, कॉल भी आपके आ चुके हैं। मैं आप सभी के कॉल रिसीव भी नहीं कर पाता हूँ, तो आप लोग प्लीज़ नाराज़ मत हुआ करिए। और व्हाट्सएप पर भी आप सभी की रिप्लाई नहीं कर पा रहे, लेकिन कोशिश करेंगे कि रिप्लाई कर देंगे या फिर कॉल बैक कर लेंगे। और जो भी आपके इसमें डाउट हो रहे हैं उसको लेकर के वो जल्दी एक वीडियो अपलोड कर देंगे, उसमें सभी चीज़ों को लेकर के क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लग रहे हैं। और वर्तमान में लेखपाल भर्ती की डीबी चल रही है, आज नहीं लेकिन चल रही है वर्तमान में, उन्नीस सितंबर से स्टार्ट है, बीच में कुछ गैप भी है, तीस नवंबर तक चलना है। तो लेखपाल भर्ती में जिस तरह से डीबी हो रही है उसमें मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट हैं, तो जिस तरह से डीबी हो रही है क्योंकि कुछ चीज़ें चेंज किया गया है, जैसे ईडब्ल्यूएस को लेकर के या फिर अदर चीज़ों को लेकर के या फिर नया कास्ट हो या फिर बहुत सारी चीज़ें हैं, तो इसको लेकर के हम आपको एक सेपरेट वीडियो में कंप्लीट जानकारी दे देंगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन को लेकर के। बाकी तब तक आपसे भी अपना ध्यान रखें और बताने दीजिए सबको कौन कौन क्या बता रहा है। आप स्वयं चीज़ों को थोड़ा सा समझने का प्रयास करिए कि उसमें चीज़ें क्या हो सकती हैं क्या नहीं हो सकती हैं, और आप तुरंत परेशान मत हुआ करिए आप लोग। और सिलेक्शन के नाम पर किसी की भी चक्कर में कोई भी सिस्टर नहीं पड़ेगी, हमने आपको इसके पहले भी अवेयर किया था, प्लीज़ आप लोग मत पड़िएगा। एएनएम भर्ती में आप सभी सिस्टर हैं, आप सभी फीमेल कैंडिडेट हैं और बहुत सारी बहनें इस तरह की शिकायत कर रही थी। इस तरह से चीज़ें कभी नहीं होना चाहिए, ये सब चीज़ें पूरी तरह से गलत होती हैं। आपका सिलेक्शन होना होगा तो आपकी मेहनत से अपने से हो जाएगा, उस तरह से कभी नहीं होगा। आपने मेहनत की है, अपनी मेहनत पर भरोसा रखें। जो बहनें पहले से सिलेक्टेड है उनका ठीक है, लेकिन जो बहनें सेलेक्टेड नहीं है, आगे पीईटी का एग्जाम होना है, आप उसकी तैयारी करिए। उसके बाद एएनएम की नई भर्ती शत प्रतिशत आएगी, इसी पेट से आना चाहिए था। अभी भी हम लोग कोशिश कर रहे हैं, हार नहीं माने, कोशिश कर रहे हैं, लेकिन आ भी सकता है एएनएम की नई भर्ती। इसके अलावा कोई अन्य भर्ती जिसमें आप एलिजिबल हो, आप इंटरेस्टेड हो, उसके लिए भी आप ज़रूर आवेदन करें और तैयारी भी आप साथ में करें। कुछ अच्छी वैकेंसीज भी आ रही हैं, जैसे आप देखेंगे एक वैकेंसी तो आ चुकी है अपर निजी सचिव की, हालांकि वो स्पेशल मतलब उसमें स्टेनोग्राफर मांगता है, लेकिन आगे समीक्षा अधिकारी है, सहायक समीक्षा अधिकारी है। कुछ अन्य भर्तियां भी आप देखेंगे आते रहते हैं, जैसे पुलिस की भर्ती हो गई, दरोगा की भर्ती हो गई, टीचर की वैकेंसी हो गई, एलटी ग्रेड के लिए भी वैकेंसी आने वाली है लोक सेवा आयोग से। तो आप सभी तैयारी करते रहिए, कंपटीशन है। आज के डेट में जब तक सिलेक्शन हो नहीं जाता तब तक कोई श्योर नहीं है, किसी को नहीं बोल सकते हैं कि आपका हो जाएगा शत प्रतिशत। तो तैयारी आप सभी करते रहिए, एक दिन आप ज़रूर आप सिलेक्शन पाएंगे, सरकारी जो नौकरी का सपना आपका है वो ज़रूर पूरा होगा। बाकी आपके मन में कोई भी सवाल हो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को आप सभी प्लीज़ लाइक कर दिया करें, सभी लोग शेयर भी आप सभी कर दिया करें, ताकि सभी तक सही जानकारी सभी को मिलती रहे। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। धन्यवाद।